हेलो बच्चे, everyone, welcome to my channel. तो हम आज बात करने जा रहे हैं Acid Radical के क्वेश्चन का। देखिए ये जो क्वेश्चन है ये आपको तब कर पाएंगे जब इससे पहले तीन वीडियो आपको देखना पड़ेगा, Acid Radical group 1, group 2 और ग्रुप थर्ड। उसके बाद ही आप ये क्वेश्चन करें, नहीं तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा। हाँ, पढ़े हुए हैं तो लगेगा जो इस टाइप का क्वेश्चन है। तो चलिए हम बात कर लेते हैं। कहा जा रहा है B R two vapour turn starch paper, यानी हम लोग ब्रोमाइड टेस्ट में देखे थे जो इसको conc H two S O four के साथ रिएक्शन कराया जाता है कि नहीं, तो वहाँ पे ये जो बी are to का जो वेपर है वे मिलता है। यदि उस वेपर को स्टार्च पेपर के आप कांटेक्ट में लाएंगे, अब लगता होगा जो स्टार्च पेपर क्या है, तो सबसे पहले यों समझिए जो पेपर, और उस पेपर को यदि आप, ए, हम लोग सब लोग जानते हैं जो घर में जो मार होता है, मार चावल का जो रेसिड्यू पार्ट है मार, उस मार में पेपर को डुबा दीजिए और डुबाने के बाद, अ, फिर जो है आप क्या कीजिए तो, अ, बी are to vapour के कांटेक्ट में लाइए, तो वे कैसा कलर हो जाएगा बच्चों, येलो कलर का हो जाएगा। ठीक। Brown ring test for nitrate, brown ring test for nitrate is due to formation of complex. यानी सबसे पहले ये याद रखिए जो ब्राउन रिंग टेस्ट किसका है, नाइट्रेट का। यहाँ से एक क्वेश्चन ले लिया जाता है, या हम कहें जो नाइट्रेट टेस्ट जो है किसके द्वारा किया जाता है, तो ब्राउन रिंग के द्वारा। Due to formation of complex ion, यानी कौन सा कॉम्प्लेक्स आयन का फॉर्मेशन, तो ये तो आपको याद करने वाला है। यानी यूँ समझिए जो Acid Radical का बात हो और फिर हम इसके बाद बेस रेडिकल बात करेंगे, तो बेस रेडिकल का बात हो, उस सभी में आपको मेमोराइज करना पड़ेगा, लर्न करना पड़ेगा, तब आपसे बात बनेगी। क्योंकि ये कंप्लीटली जो है समझने के साथ साथ, अ, लर्न। तो देख लीजिए आप अपने से जो कौन सा, तो ये ऑप्शन सी। अब ये कहेंगे जो सर जी कैसे हुआ, तो इसके लिए आपको एक ही कहते हैं जो प्लेलिस्ट में लिंक दिया हुआ रहेगा, आप जो है सो वहाँ से वीडियो देख सकते हैं। ये Acid Radical group first group, थर्ड, सेकंड सभी दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए लीजिए। तीसरा नंबर कहा जा रहा है जो X को H two S O four के साथ रिएक्शन कराइए और कौन सा, तो डाइल्यूट एस्ट, तो वे कैसा स्मेल देगा, विनेगर स्मेल, ठीक। फिर कहा जा रहा है यदि उस एक्स को F E C L three के साथ नहीं कुछ लिखा हुआ है तो न्यूट्रल, तो कैसा कलर दे रहा है, ब्लड रेड। तो कहा जा रहा है बताइए वे एक्स क्या होगा। तो हम लोगों को ये याद रखना पड़ेगा जो एक एसीटेट जो है, यानी एसीटेट जो साल्ट है उसको dilute H two S O four के साथ रिएक्शन कराने के बाद क्या होता है, विनेगर स्मेल देता है। फिर उसी एसीटेट को F E C L three के साथ रिएक्शन कराने के बाद, अ, ब्लड रेड देता है। तो इस तरह से बच्चों हम लोग जो है, अ, ये acid base radical, sorry acid radical का क्वेश्चन कर लिए। अब आपको हम बेस रेडिकल बात करेंगे, ठीक है। तो चलिए, यदि आप को वीडियो बहुत अच्छा लग रहा हो, कंटेंट अच्छा लग रहा हो, कुछ बेनिफिट हो रहा हो तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और SUBSCRIBE कीजिए बच्चों, क्योंकि ये सिस्टम इसी के ऊपर चलते रहता है। धन्यवाद बच्चों।